नमस्कार दोस्तों, मैं सचिन सराठे आपके अपने चैनल गुरु गणित क्लास में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लेके आए हैं trigonometry त्रिकोणमिति से संबंधित कुछ बेसिक फार्मूले जो कि आपको trigonometry समझने में या सॉल्व करने में बहुत हेल्पफुल होंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। और trigonometry जो है दोस्तों ये बेस्ड है अपनी राइट ट्राइंगल पर, समकोण त्रिभुज पर बेस्ड है। अब पहले त्रिकोण को समझ लेते हैं। इसको जो नीचे वाली लाइन रहेगी इसको हम बोलते हैं बेस, हिंदी में होता है आधार, और जो सीधी एकदम परपेंडिकुलर, और हिंदी में बोलते हैं इसको लंब। मैंने यहाँ पे शॉर्ट में लिखा है परपेंडिकुलर को मैं पी से डिनोट करूँगा और लंब को एल से, जो फार्मूले बताऊँगा समझने के लिए। ये हो जाता है हमारा हाइपोटेनस, सबसे बड़ा हाइपोटेनस होता है, तो हाइपोटेनस को एस से डिनोट करूँगा और कर्ण, हिंदी में बोलते हैं इसको कर्ण, कर्ण को के से। अब दोस्तों इससे बेस पे कुछ फार्मूले हमारे साइन कॉस टेन के होते हैं, वो हम इन्हीं के बेस पे निकालेंगे, समीकरण भी समझेंगे। तो चलिए आइए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस प्रमेय जो है दोस्तों वो इसकी ट्राइंगल की, राइट ट्राइंगल की साइडें निकालने के लिए होती हैं, इसकी भुजाएं ज्ञात करने के लिए होती हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम हमारी क्या होती है, कर्ण का वर्ग बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग, वर्गों का योग। ऐसे ही इसको इंग्लिश में भी हम कैसे करेंगे, ये कौन सी साइड है, हाइपोटेनस, तो square of hypotenuse is equal to square sum of other side. या हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि सबसे बड़ी साइड है इसका स्क्वायर बराबर होगा इन दोनों के अदर दो साइडों के स्क्वायर के सम के बराबर, मतलब स्क्वायर के प्लस के बराबर। चलिए दोस्तों तो पहले हम देखते हैं, जैसे हमारा हाइपोटेनस क्या है यहाँ पर, पी आर, तो पी आर का स्क्वायर और कोई भी इनको आगे पीछे हम कोई भी ले सकते हैं। तो बेस ले लेते हैं पहले, बेस क्या है हमारा, पी क्यू का स्क्वायर प्लस आर क्यू का स्क्वायर। अब यहाँ पर दोस्तों देखिएगा हमारा ये तो हमारे जो है पाइथागोरस थ्योरम बन गई है, ये रहती है। अब इसमें से हमको कुछ साइडें फाइंड आउट करना है। मान लीजिए कि हमको कुछ साइड नहीं दी है, जैसे कि हमको ये मान लीजिए फाइव दी है और ये थ्री दी है। अब हमको बेस फाइंड आउट करना है, इसका आधार ज्ञात करना है। तो जहाँ जहाँ हमको जो जो साइडें दी हैं वो हम रख देंगे। जैसे हाइपोटेनस कितना है, पी आर की वैल्यू रहेगी पाँच, तो हम यहाँ पर पाँच रख देंगे और स्क्वायर लगा है तो square. Same P Q, P Q तो अब हमारा है नहीं, तो हम पी क्यू को ही फाइंड आउट करना है, पी क्यू।
और क्यू आर है जो है क्यू आर या आर क्यू है ना, तो इसकी वैल्यू रहेगी थ्री। ये मैंने दी है, ये सिर्फ मैं सॉल्व करने के लिए बता रहा हूँ। तब देखिए दोस्तों, इनको या तो हम यहीं स्क्वायर कर लें, चलिए यहीं कर लेते हैं, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, स्क्वायर लगा है मतलब इसका इसी मल्टीप्लाई, तो फाइव का फाइव में मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और इधर पे जो है पी क्यू, इसकी तो वैल्यू नहीं मिली तो इसको सेम रखेंगे। यहाँ पर तीन का भी वर्ग है, थ्री का स्क्वायर है, मतलब थ्री थ्री या नाइन, तीन तिया नौ, ऐसे यहाँ हो गया पच्चीस पच्चीस। अब हमको वैल्यू किसकी निकालना है, पी क्यू की निकालना है, हम पी क्यू को यहीं लिखेंगे और इसका स्क्वायर। इधर अल पहले से कितना है हमारा, ट्वेंटी फाइव पहले से है, नाइन को हम ट्रांसपोज करेंगे, पक्षांतर करेंगे, क्योंकि वैल्यू हमको इसकी निकालनी है, तो जिसकी निकालनी है उसको हम वहीं रोक देते हैं, बाकी का ट्रांसपोज कर देते हैं, मतलब ट्रांजिशन हो जाता है इसका, या इसको हम चेंज कर देंगे। तो ये इधर आएगा प्लस का है तो इधर आएगा तो माइनस का। अब देखिए यहाँ से ये माइनस का है तो माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा सिक्सटीन, और इधर क्या आ गया पी क्यू का स्क्वायर। अब इसको हम इस साइड भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये इसके इक्वल है तो ये भी तो इसके इक्वल है, तो या करके हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, पी क्यू का स्क्वायर इक्वल टू सिक्सटीन। अब देखना है दोस्तों कि हम अगर यहाँ से स्क्वायर हटाते हैं तो सामने वाले डिजिट पर रूट लग जाता है, तब यहाँ पी क्यू लिखेंगे तो ये स्क्वायर यहाँ से हटेगा, वर्ग यहाँ से हटेगा तो सामने वाली डिजिट पर रूट लग जाएगा, अंडर रूट लग गया यहाँ पे। अब अंडर रूट लग गया तो हम इसकी रूट की वैल्यू निकाल लेंगे। पी क्यू का अंडर रूट निकालते हैं तो कितना आता है फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन। ये हमारी दोस्तों जो साइड हमारे पास नहीं थी ये वो आ गई। अब यूनिट अगर सेंटीमीटर में हो तो सबको हम सेंटीमीटर में लेंगे। अब इस ये तो दोस्तों आ गया होगा समझ में कि हम ऐसे ही हमने कौन सी निकाली पी क्यू की वैल्यू। अगर कोई भी नहीं दी होती तो हम ऐसे निकाल लेते, बाकी अगर हाइपोटेनस निकालना है तो हमको इसको चेंज नहीं करना है। अब देखते हैं दोस्तों कुछ हमारे trigonometry रेशो हैं, त्रिकोणमिति अनुपात हैं, इसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री हैं और कुछ आइडेंटिटीज मतलब सर्वसमिकाएँ हैं। हम सबको वन बाई वन देखते हैं। तो दोस्तों मैंने कुछ त्रिकोणमिति अनुपात लिख लिए हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो लिख लिए हैं जो आपको यूज होते हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी है जब भी आप यूनिट कर पाएंगे। और इसके बाद मैं आइडेंटिटीज़ बताऊंगा, वो भी आइडेंटिटीज़ पूरी निकालना बताऊंगा कि वो कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूज हो जाती हैं। कोई आइडेंटिटी ऐसी है कि जो बीच में यूज हो जाती हैं तो आधे से कैसे बनती हैं वो भी मैं बताऊंगा। यहाँ पर समझ लेते हैं दोस्तों साइन थीटा। साइन थीटा मैंने लिखा है क्यू आर। क्यू आर देखिएगा यहाँ पे क्या है, परपेंडिकुलर, और पी आर। पी आर मतलब हाइपोटेनस हो गया। तो P अपान एच मैंने साइड में लिख दिया है और हिंदी वाले लिखेंगे एल अपान के, लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस। ऐसे ही ये साइन का हो गया, ऐसे ही ये कॉस का हो गया और ऐसे ही टेन का हो गया दोस्तों। अगर हम इनको शॉर्ट में समझें तो मैं इसके लिए लिखूंगा S C T equal to P H, B H और पी बी। एस से साइन, सी से कॉस और टी से टेन। और इसको हम पढ़ेंगे, जैसे हम साइन का है तो पहले वाले की फर्स्ट वाले, और ये सेकंड वाला है तो ये इसकी सेकंड वाली, ये थर्ड वाला है तो इसकी थर्ड वाली होगी। जो मैंने यहाँ पर trigonometry रेशो ये बताए हैं इसके अनुसार इनको समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि इसी से ही हमारी trigonometry बनेगी। और आपने सिर्फ ये तीन टर्म याद करना है। इसको याद करने की ट्रिक है पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, या आप एक अदर ट्रिक भी इसको यूज कर सकते हैं, इंग्लिश वालों के लिए, हिंदी वालों के लिए भी जस्ट अभी बता रहा हूँ। पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, जो आपको अच्छी लगे वो आप वैसे आप याद कर लीजिएगा। और दोस्तों ये जो मैंने पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, ये सिर्फ आपको याद करने के लिए ट्रिक बताई है, इसको अन्यथा ना लें। हिंदी वालों के लिए दोस्तों यही हो जाएगा। परपेंडिकुलर क्या बोलते हैं, लंब, और बेस को क्या बोलते हैं, आधार, और परपेंडिकुलर फिर आ गया यहाँ पे तो लंब, और यहाँ पर ये होता है कर्ण, ये भी होता है कर्ण, और बेस को होता है आधार। अब हिंदी वाले अगर इसको याद करेंगे S C T equal to L L, लाल बटे कक्का, लंब बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण और लंब बटे आधार, ऐसे हिंदी मीडियम वाले इसको भी याद कर सकते हैं। अब दोस्तों तीन और बचते हैं इसके, हम तीन और पढ़ेंगे। साइन, साइन का अपोजिट हो जाता है कोसेक, कोसेक थीटा। साइन का अपोजिट कोसेक थीटा, मतलब कोसेक थीटा की वैल्यू क्या होगी, इसकी अपोजिट हो जाएगी, मतलब रेसिप्रोकल होती है। Sine theta equal to P upon H होगा तो कोसेक थीटा इक्वल टू हो जाएगा एच अपान पी, ऊपर का नीचे जाएगा। कॉस का क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉस का हो जाता है सेक। ऐसे ही टेन का लिखेंगे हम तो टेन का हो जाएगा हमारा कॉट थीटा। तो इसकी इन तीनों की बदल जाएगी, बस आप एस सी टी याद कर लीजिए, इसके अपोजिट लेते जाइएगा, आपको सब हो जाएंगी। तो दोस्तों एक तो यहाँ पर अगर ये समझ लिया तो आपको बन गया। और दूसरी दिक्कत कहाँ जाती है दोस्तों कि इनकी वैल्यू चेंज होती है। अब ये सब मैंने बात की है कि जब एंगल चेंज होता है तब दिक्कत जाती है। तो एंगल चेंज होता है तो वो कैसी दिक्कत जाती है दोस्तों कि मान लीजिए यहाँ पर ये बात कर रहे हैं हम, ये P की बात कर रहे हैं, थीटा की जगह P लेंगे, मतलब ये वाला एंगल। अगर मैंने ये एंगल लिया तो ये परपेंडिकुलर ही होगा, ये बेस और ये हाइपोटेनस, मतलब एज इट इज होगा, जैसा मैंने लिख के रखा है ऐसा होगा। लेकिन अगर उसने यहाँ पर थीटा की जगह अभी P है और P की जगह उसने अगर चेंज कर दिया, मान लो कि R ले लिया, R इस एंगल की बात करने लगे अगर वो ये वाला एंगल, तब दोस्तों हाइपोटेनस मतलब कर्ण तो वो ही रहेगा, ये तो वो ही रहेगा, बस इनका नाम चेंज हो जाएगा, वैल्यू चेंज नहीं होगी, ये ध्यान रखना दोस्तों। जैसे कि इसकी मैंने वैल्यू निकाली थी फोर और इसकी थ्री, तो वैल्यू तो यही रहेगी, बस इसका नाम चेंज हो जाएगा। मतलब ये बेस है तो ये परपेंडिकुलर बन जाएगा, आधार की जगह ये लंब हो जाएगा, और ये ऐसा भी यहाँ भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पर ये क्या था अभी, लंब था, तो ये हो जाएगा आधार, आधार को बोलते हैं इंग्लिश में बेस, तो ये हो जाएगा हमारा बेस। अब इसके बाद आइडेंटिटीज कैसे यूज होती हैं दोस्तों, हम आइडेंटिटीज तीन चार आइडेंटिटी और पढ़ेंगे जो यूज होती ही हैं और कैसे यूज होती हैं। ज़रा इसको इरेज कर देता हूँ मैं। अब दोस्तों कुछ हमारी दो तीन आइडेंटिटीज़ हैं, हम इनको समझते हैं, वो बीच से भी यूज होती हैं, तब एक एक से हम समझते हैं। फर्स्ट आइडेंटिटी को मैं पूरा एक्सप्लेन करके बताऊंगा कैसी कैसी यूज होती हैं और बा, बाकी को भी बताऊंगा, लेकिन आप फर्स्ट में ही अच्छे से समझ लें। पहली हमारी होती है दोस्तों sine square theta, sine square theta plus cos square theta, इसकी वैल्यू होती है वन। अब दोस्तों कई बार तो ये ऐसा कैसा दिया रहता है, मतलब sine square theta plus cos square theta equal to one, ये होती है। अब कई बार क्या रहता है, जैसे हमको सिर्फ साइन की वैल्यू निकालनी रहती है, तो sine square theta equal to होगा हमारा वन तो इधर है ही, इसको हम उधर पहुंचाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। जब भी ट्रांसफर ट्रांसपोज होता है तो साइन चेंज होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। मतलब ये भी ये भी आ सकती है, सेम की सेम आ जाए तो अच्छा है। कभी कभी वो ऐसा पूछ लेता है, मतलब जहाँ साइन स्क्वायर थीटा रहेगा वहाँ ये रखना रहेगा, या ये रहती है तो ये। अब दोस्तों इसमें कभी कभी क्या रहता है कि वो सिर्फ साइन थीटा अकेला पूछता है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कैसे कि सिर्फ साइन थीटा इक्वल टू, तो क्या रहता है, अब यहाँ से स्क्वायर हटेगा, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, यहाँ से स्क्वायर हटता है तो यहाँ पर स्क्वायर लग जाएगा, पूरे पे स्क्वायर लग जाएगा, one minus cos square theta. अब ये कंडीशन आती है जहाँ बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, ये कहाँ से आ गया, तो ये यहाँ से ही आती है। अब दूसरी ये तो मैंने साइन की निकाली, सेम ऐसी अगर मेरे कॉस की वैल्यू निकालना है तो सेम होती है, cos square theta equal to one, और अब इस साइन को पहुंचाऊंगा क्योंकि कॉस को तो मैंने बचा लिया यहीं पे, बाकी ट्रांसपोज करूंगा, मतलब कॉस स्क्वायर की वैल्यू निकालूंगा तो one minus sine square theta. ये एक आइडेंटिटी है, इनसे ही चार पांच आइडेंटिटीज बन जाती हैं। अब यहाँ भी ये आ गया कॉस स्क्वायर थीटा। मान लीजिए कि मेरे को कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है ओनली, तो यहाँ से भी ये जाएगा तो इस पूरे पर रूट लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा। अब देखिएगा दोस्तों, एक से हमारी कितनी बन गई हैं, पांच बन गई हैं। अब ऐसे ही सेम हमारी अदर भी बनेंगी, बिल्कुल सेम की सेम, बस आपने इसको समझ लिया है। और मैं अदर इसके नीचे ही लिख देता हूँ, दो आइडेंटिटीज और हैं, सेम निकालना है, आप उनको भी अच्छे से समझ लीजिएगा। एक होती हमारी one plus tan square theta, तो ये होती है सेक स्क्वायर थीटा। अब दोस्तों इसमें भी हम टेन की वैल्यू को निकालेंगे तो ये माइनस में पहुंच जाएगा, है ना, या वन की निकालेंगे तब टेन इधर माइनस में पहुंच जाएगा। तब आप इसको थोड़ी सी इसके जैसे कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, क्योंकि मैं बताऊंगा एक एक से तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। एक तो हमारी दोस्तों ये हो गई, ये दूसरी आइडेंटिटीज है, ये फर्स्ट थी, ये सेकंड हो गई, और एक थर्ड होती है one plus cot square theta, ये होती है दोस्तों कॉसेक स्क्वायर थीटा। ये आपकी तीसरी आइडेंटिटी है। इन दोनों में बहुत कंफ्यूज होते हैं, one plus tan square theta equal to sec square theta. अब यहाँ पर याद कर लीजिएगा दोस्तों, कॉट है, कॉट का स्क्वायर है, मतलब सी से स्टार्ट हुआ तो इसका सी वाला ही रहेगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अभी हम आगे और है, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अब इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि आगे हमारे आएंगे जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। आगे हम इसके पढ़ते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मतलब पूरक कोण जिनका 90 डिग्री हो, मतलब दो ऐसे कोण जिनका सम या योग 90 डिग्री हो, उनको भी समझते हैं, वो भी यूज होते हैं नब्बे माइनस थीटा वाले जो होते हैं। तो दोस्तों मैंने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल लिख लिए हैं। यहाँ पर दोस्तों हम देखेंगे कि sine 90 minus theta equal to होता है कॉस थीटा। ये कॉम्प्लीमेंट्री पूरक कोण का केस है दोस्तों। वहाँ पर साइन का अपोजिट क्या होता था, कॉसेक, और यहाँ पर साइन का अपोजिट कॉस हो रहा है। इस, इस बात को ध्यान रखना दोस्तों, नहीं तो उसके ही बेस पे इसको भी कर देते हैं। एक गलती तो यहाँ होती है। Tan 90 minus theta equal to cot theta और cosec 90 minus theta equal to sec theta, just इसके अपोजिट होते हैं दोस्तों बाकी के। जैसे कि लिखें हम cos 90 degree minus theta equal to हो जाएगा आपका साइन थीटा। सेम ऐसा इसका भी होता है। टेन का अपोजिट क्या है, कॉट, तो cot 90 degree minus theta equal to क्या हो जाएगा, टेन थीटा।
अब अगला देखते हैं दोस्तों, अगला हमारा सेक है, मतलब sec 90 degree minus theta equal to होता है सेक का। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, सेक का होता है कोसेक, इस केस में सेक का कोसेक होता है और साइन का कॉस होता है। हमने वहाँ पे देखा था जो रेशो वाले थे, अनुपात में थे, वहाँ पर साइन का कोसेक हो रहा था, तो यहाँ पर भी कंफ्यूजन होता है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक नहीं किया लाइक करें, और जिनने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching the video.